PET Ki bimari में आप कितना खर्च कर सकते हैं? अगर आपको नॉर्मली एक एसिडिटी हो जाए तो उसमें आपका कितना पैसा खर्च हो सकता है? तो हमारे साथ एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने नौ सालों में, आठ से नौ साल में नौ लाख रुपए से ज़्यादा खर्च किया है और फिर भी आराम नहीं हुआ। तो उन्होंने आयुर्वेद किया और उनका क्या एक्सपीरियंस था, क्या क्या उनका केस, आज हम उनका केस रिपोर्ट देखेंगे कि किस तरह क्या क्या समस्याएं थी, क्यों शुरू हुई और उसके लिए क्या उन्होंने इलाज आयुर्वेद में किया। नमस्ते, क्या नाम है आपका?
आलेख गौड़ा।
कहाँ से हैं आप?
उड़ीसा से।
ठीक है, उड़ीसा में कहाँ से?
गंजाम डिस्ट्रिक्ट है।
गंजाम डिस्ट्रिक्ट से आप ना, ठीक। कितना खर्च किया आपने ट्रीटमेंट में?
आठ नौ लाख खर्च किया सर।
कितने टाइम में?
नौ दस साल हो गया ये साल।
नौ दस साल के इलाज में। तो क्या तकलीफ आपको हुई थी जिसके लिए इतना खर्च करना पड़ा?
पेट ज़्यादा गैस रहता था, खट्टी खट्टी डकार ज़्यादा आता था और भूख नहीं लग रहा है। नौ साल से मेरे को भूख नहीं है, पेट अच्छे से साफ नहीं हो रहा है और जलन हो रहा है हाथ पैर में।
जलन होना था, ठीक है। मैं पूछ बोल, आपने जो जो प्रॉब्लम बोली थी मैं पूछते जाता हूँ, ठीक। आपने सबसे पहला प्रॉब्लम बोला था कि आपको यूरिन कम, पेशाब कम आता था और मल एकदम चिकना होता था, वो तकलीफ होती थी, ठीक।
जी।
अभी कैसी है वो तकलीफ?
अभी नॉर्मल है,
सौ में से कितना परसेंट आराम बोल सकते हैं?
फिफ्टी परसेंट है।
फिफ्टी परसेंट आराम है। फिर दूसरा, खाना खाने के दो घंटे बाद आपको खट्टी खट्टी ढकार आती थी, वो कैसी है अभी?
अभी नहीं है सर,
उसमें सौ में से कितना परसेंट आराम है?
अभी फिफ्टी परसेंट है,
फिफ्टी परसेंट। अभी कितनी बार ढकार आती है?
अभी नहीं आ रहा है।
एक भी बार नहीं आती?
दिन में दो तीन बार आता है,
दो तीन बार ढकार। और जो खट्टापन आता था वो पूरा निकल गया, ठीक।
अभी नहीं है, निकल गया।
फिर आपने बोला था भूख नहीं लगती थी आपको, अभी वो कैसा है?
अभी थोड़ा भूख लग रहा है,
भूख लगने लग गया। उसमें सौ में से कितना परसेंट रिलीफ बोल सकते हैं?
सिक्सटी परसेंट।
ठीक। फिर आपने बोला था कि आपको सुबह उठने का मन नहीं करता था और शरीर में बहुत भारीपन लगता था, वो कैसा है?
नहीं, अभी कुछ नहीं है सर।
उस पर पूरा आराम है, ठीक। और आपको गर्म चीज़ खाने के बाद नाक से खून निकलता था, ठीक है, अभी कैसा है?
जी सर। अभी नहीं सर, अभी नहीं,
आपने दही भी खाया था, उड़द वड़ा भी खाया था, उससे कुछ खून वून निकला?
नहीं सर, कुछ भी नहीं।
ठीक। फिर आपने बोला था आपको एसिडिटी बहुत होती थी और बार बार उल्टी जैसे लगता था, वो कैसा है?
अभी भी कुछ नहीं है सर।
अभी वो पूरा ठीक हो गया?
वमन वमन करने के बाद सब कुछ ख़त्म हो गया।
वमन करने के बाद पूरा निकल गया। और जो कफ बन रहा था बहुत सारा,
कफ नहीं, अभी भी नहीं कुछ। कफ तो निकल रहा है, दो बार तीन बार निकल रहा था, अभी नहीं है कफ।
दो तीन बार, अभी कफ है या नहीं है?
नहीं नहीं,
अब कफ की समस्या नहीं है, ठीक है। फिर नाक से खून निकलना और पूरे शरीर में जलन होना, वो कैसा है?
अब विरेचन करने के बाद ख़त्म हो गया,
विरेचन के बाद निकल गया, ठीक है। और जोड़ों का दर्द कैसा है?
अब कुछ नहीं है सर।
उसमें भी नहीं है। हाथ पैर में जो जलन होती थी वो वो नहीं है।
नहीं सर, अभी नहीं,
फिर आपने बोला था लैट्रिन के यहाँ पे एकदम चिकनापन आपको होता था, वो कैसा है?
अभी जैसा नॉर्मल है, लेटिन जैसा नॉर्मल है।
और दूध की कोई भी चीज़ आप नहीं खा पाते थे, तो अभी अभी तक नहीं खाए, बट खा के हम देखेंगे, ठीक।
अभी मैं तो नहीं खाया सर।
आप सोच रहे होंगे बाप रे इतनी सारी तकलीफ़ कैसे हुई, तो चलिए हम जानते हैं कि इतनी सारी तकलीफ़ कैसे हुई।
आलेख जी बोलिए, आपका दिनचर्या क्या था? सुबह कितने बजे उठते हैं आप?
छः बजे उठते हैं सर।
छः बजे उठते थे। फिर उठ के क्या करते थे?
लेटिन जाते थे, लेटिन जाके
पानी पीते थे? कितना पानी?
एक, एक लीटर पानी पीते थे।
एक लीटर पानी। वो जो पानी पीते तो प्यास तांबे के बर्तन में, शरीर में जलन होती थी और तांबे के बर्तन में पानी पीते थे।
तांबा का बर्तन में।
तो वो एक लीटर जो पानी पीते थे वो प्यास रहती थी?
नहीं सर,
बिना प्यास के आप पीते थे, ठीक। उसके बाद पेट साफ के लिए जाते थे, तो पेट साफ होता था?
नहीं यार,
नहीं होता था, ठीक।
रुक रुक के हो रहा है पेट। एक बार साफ हुआ और तो नौ बजे और जाना पड़ता है, तीन चार बार जाना पड़ता जी।
फिर से जाना पड़ता था आपको, है ना, जब आप एक लीटर पानी पीते थे। वो जो एक लीटर पानी पीना किसने बताया था आपको?
सर मैं आपका वीडियो देख के मैं रुक गया, वीडियो देख के मैं शुरू किया था।
मेरा वीडियो देख के?
नहीं नहीं नहीं, आपका
मेरा वीडियो देख के आपने पानी पीना बंद किया, वो चालू कैसे किया? किसका वीडियो देखा था आप?
मेरे दोस्त ने बोला था, इसलिए मैं तांबा बर्तन में पानी पी।
दोस्त ने बोला था, इसलिए बिना प्यास पानी पीते थे और उससे और आपका एसिडिटी बढ़ गया। फिर नौ बजे आप क्या करते थे? नाश्ता करते थे?
जी सर।
क्या खाते थे नाश्ते में?
दाल चावल सब्जी।
और कांजी पीते थे।
कांजी। कांजी ज़्यादा लेते थे।
कितना कांजी लेते थे?
दिन में तीन बार लेते थे सर।
तीन बार कांजी। कितनी मात्रा में?
दो सौ मिल मिनिमम।
200 एम एल। अब आप सोच रहे होंगे ये कांजी क्या होता है, तो चलिए इन्हीं से जानते हैं क्या होता है कांजी, कैसे बनाते हैं।
सर हमारा चावल का जो पानी है ना, पानी के वो हमारा चावल का टुकड़ा जो है ना, छोटा टुकड़ा, इसके डाल के उबाल करके थोड़ा ये करके।
चावल का पानी। कब वो चावल के पानी को उबाल के रात में रख देते हैं और इसके बाद उसको अगले दिन सुबह पीते हैं,
जी। सुबह सुबह नाश्ता के
साथ में पीते हैं। वो चावल के उसमें कुछ और डालते हैं जब चावल का पानी, बस ऐसे ही चावल का पानी रात में रख देते हैं,
नहीं, चावल का पानी के और चावल का जो थोड़ा थोड़ा टुकड़ा है ना, इसी से
टुकड़ा होता है वो रख, उसमें कोई मसाला नमक कुछ नहीं डालते, नमक डालते हैं।
नमक डालता है।
तो कांजी एक ऐसी चीज़ होती है कि शाम को चावल छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं वो उबाले जाते हैं उसके पानी, और उसी को रख देते हैं, सुबह वो पीते हैं। तो उड़ीसा में ये मेरे लेक्चर्स भी हुए थे झारसीगुड़ा और वो सारे साइड में। आ, आपके यहाँ का कपड़ा कोई फेमस है ना, संबलपुर, संबलपुर में भी लेक्चर हुआ था, तो वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा पीने का कल्चर है कांजी। तो आप सुबह नौ बजे जो ये रोटी सब्जी चावल और कांजी लेते थे, वो भूख रहती थी?
नहीं सर।
बिना भूख के लेते थे। फिर वो लेने के बाद क्या करते थे?
सर मैं टू व्हीलर गैरेज मैकेनिक है।
ये मैकेनिक है तो आप काम करते थे। फिर दो बजे क्या करते थे आप? फिर से खाना खाते थे? क्या खाते थे खाने में?
नहीं, दाल चावल सब्जी।
दाल चावल सब्जी, और उसके साथ?
कंजी।
उसके साथ कांजी, कांजी और पीते थे, है ना। दही छाछ वाछ भी लेते थे?
कभी कभी सर।
कभी कभार लेते थे। फिर दिन में सोते थे क्या आप?
नहीं सर,
उड़द या ऐसा चीज़ कुछ खाते थे?
कभी कभी ये लेता।
खाते थे। और फिर दो बजे के बाद कुछ चाय कॉफ़ी जूस वूस लेते थे? नहीं। फिर दोबारा कब खाते थे?
रात नौ बजे।
दाल चावल सब्जी रोटी, है ना? और उसके बाद उसके साथ में क्या लेते थे?
कांजी।
कांजी। तो इतना ज़्यादा इनको कांजी पसंद था। तो इनके केस में हुआ क्या, अब मैं वो बोलता हूँ कि इनकी जो डाइट थी, मतलब इनकी जो तकलीफ़ें थी, वो कफ और पित्त की आपको तकलीफ़ थी, जैसे कि शरीर में जलन होना, एसिडिटी होना, कफ होना, मल में चिकनापन होना, जोड़ों में दर्द, हाथ पैर में जलन, नाक से खून, ये कफ और पित्त बढ़ा था। वो कफ पित्त क्यों बढ़ा था? बिना प्यास पानी तांबे के बर्तन में, बिना भूख के खाना और साथ में कांजी जैसा खट्टा आइटम दिन में तीन बार लेना, उसके कारण आपका इतना कफ पित्त बढ़ गया था और आप परेशान थे। तो जब आपने नौ साल पहले इलाज चालू किया, क्या इलाज चालू किया?
सर मैं दवाई लेता, भूख के लिए दवाई लेता था और पेट साफ के लिए दवाई लेता था।
हम्म। किससे दवा लेते थे?
एलोपैथिक दवाई।
वहाँ पे एलोपैथिक दवा, उन्होंने क्या बोला था, क्या तकलीफ थी आपको?
गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, गैस की प्रॉब्लम है बोला था।
गैस की प्रॉब्लम। तो वो जो दवा लेते थे तो कैसा लगता था?
पेट ज़्यादा गर्म रहता था।
हम्म।
डॉक्टर ने बोला आईबीएससी कॉन्स्टिपेशन बोला है, ये लाइफस्टाइल डिसऑर्डर बोला है।
ओके, आईबीएस। हाँ हाँ,
लाइफ सारा दवाई चालू करना पड़ता है, खाने की गोलियाँ और
ज़िंदगी भर गोली खाने के लिए बोला था उनको। एलोपैथी डॉक्टर ने बोला था कि आईबीएस सी मतलब आईबीएस कॉन्स्टिपेशन वाला हुआ है और उसके लिए उनको दवा खाना पड़ेगा। ठीक। तो यहाँ पर आने के बाद हमने उनको पंद्रह दिन पहले औषधि दी, थोड़ा सा जो हम पंचकर्म के पहले करते हैं, दीपन पाचन रुक्षण, तो उसमें जो भी ड्राइनेस पैदा करने वाली दवाइयाँ हैं, कटुकी है, इंद्रयव है, पटोल है, त्रिफला है, गुड़ूची है, वासा है, इस तरह की औषधियाँ उनको दे दे के रक्त पे काम करने वाली, पित्त को कम करने वाली जो औषधियाँ हैं, वो निशोध जैसी दवाइयाँ, वो देकर उनका हमने पहले थोड़ा सा अग्नि अच्छा किया। वो अग्नि अच्छा करने के बाद अठारह तारीख को हमने वमन किया, राइट? आपने पाँच दिन घी पिया, उड़द और वो खाया और वमन किया। कितना वमन किया आपने?
दो बाल्टी और ज़्यादा अमन किया।
दो और आधा बाल्टी भर के, जैसे कि आप अभी वीडियो में क्लिप देख रहे होंगे, सुबह हमने इनको वमन कराया था और लगभग दो हमारे यहाँ जो बड़ी बड़ी बाल्टियाँ हैं वो पूरा भर गया था और उसके बाद की भी आधा बाल्टी भर गई थी। तो इतना सारा वमन करने के बाद आपको अच्छा लगा या आपको कमजोरी लगी?
अच्छा लगा एकदम, मेरे कोई दिक्कत नहीं है अभी भी।
जो एसिडिटी ये सब था,
वमन करने के बाद जो दिक्कत जो था ज़्यादा था, अभी कुछ भी नहीं है, एकदम अच्छा लग रहा है।
कोई दिक्कत नहीं, उल्टा वमन करके वो और फ्रेश लग रहे थे उनको, जो भी जलन था और भर भर के कफ आपको निकला था, राइट? बहुत सारा कफ सीने में या गले में उनको जलन भी हुई थी, खट्टा खट्टा कड़वा कड़वा जो भी था वो उनको वमन में निकला था। वमन के बाद धूमपान किया था, है ना, धूमपान जो भी एक्स्ट्रा कफ था उसके लिए। तो वमन होने के बाद फिर हमने उनको कुछ दिन का रेस्ट दिया था। रेस्ट देने के बाद अभी पिछले ही हफ्ते हमने उनका विरेचन किया। फिर से पाँच दिन उन्होंने घी पिया, दो दिन मसाज किया और विरेचन किया। तो विरेचन मतलब लूज मोशन, जो वमन मतलब उल्टी करके जो क्लीनिंग करते हैं, विरेचन मतलब पेट साफ कर करके। तो विरेचन के समय क्या हुआ आपको?
विरेचन के समय पेट साफ करने के लिए लेटरिन जाना पड़ता है बार बार।
हाँ, तो उसमें मल में जलन हो रहा था और पीला पीला कुछ निकल रहा था,
जलन। कफ निकल जैसे म्यूकस जैसे निकल रहा था।
म्यूकस जैसे। तो विरेचन में पहले मल निकलता है, फिर पित्त निकलता है, फिर कफ निकलता है और जो भी गैसेस थी निकल गई। तो वमन और विरेचन ये दो ट्रीटमेंट के बाद अब उनको थोड़ा सा उनके घर जाना है, तो बस्ती वो बाद में करेंगे, ऐसे उनका बोलना है। जब आप आए थे यहाँ पर, ठीक है, आप आए थे दो जनवरी को, आज है चार फरवरी, एक महीने में औषधि लेके वमन विरेचन लेके आयुर्वेद से आपको सौ में से कितना परसेंट आराम लगता है?
रोज सेवेंटी परसेंट अच्छा लगता है।
एक महीने में सेवेंटी परसेंट आराम लगता है। अभी हम उनको कुछ दिनों के लिए और औषधियाँ देंगे और भी कुछ उनकी जो प्राइवेट समस्याएं हैं, और उसके बाद बस्ती बारिश में करके उनका केस पूरा सॉल्व हो जाएगा। तो ये हमने उनको रिक्वेस्ट की थी उनका एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग वमन विरेचन ये नाम सुनते ही डरते हैं और पेट की समस्याओं के लिए आईबीएस, एसिडिटी ऐसी समस्याओं के लिए ज़िंदगी भर दवा खाते हैं। जैसे कि आप पिछले कब से दवा खा रहे थे?
नौ साल से।
नौ साल से दवा खा रहे थे। तो आपके यहाँ पे भी जो आयुर्वेदिक सेंटर होगा, अगर आप वहाँ पे एक महीने का भी टाइम देते हो तो उसमें आपका अच्छा खासा जो आपकी तकलीफ़ें हैं वो एक महीने के अंदर ही सत्तर परसेंट तक आपको आराम मिल सकता है। अब रही बात खर्चे की, तो अंदाज़ा इसमें आपका कितना खर्च आया है
अभी
वमन विरेचन और मेडिसिन लेके? सो ऑलमोस्ट हम उनको एक महीने में जो कॉस्टिंग आई है वो thirty six to forty thousand के आसपास दवा और पंचकर्म करके उनको कॉस्टिंग पड़ी है। बट उससे जो वो नौ साल से परेशान थे और जो उनके आठ नौ दस लाख रुपए गए थे, वो केवल एक महीने में ऑलमोस्ट पाँच परसेंट खर्च में ही उनको सत्तर परसेंट आराम हो गया है। ठीक, तो लास्ट कैसा था आपका आयुर्वेद का एक्सपीरियंस?
एकदम अच्छा लग रहा है सर, अभी कोई दिक्कत नहीं है, दवाई भी एकदम अच्छा लग रहा है।
दवाई से अभी अच्छा लगता है। ठीक, चलिए, तो thank you अलग जी आपका फीडबैक देने के लिए। सो, आप में से भी ऐसे लोग जिनको बहुत बार थोड़ा सा कॉन्फिडेंस कम रहता है और डर रहता है कि कैसे ये ठीक होगा, वो उड़ीसा से आए हैं, राइट? हाँ, आपको यहाँ का कैसे पता चला?
मेरा दोस्त भुवनेश्वर से आया था,
भुवनेश्वर से आपके दोस्त आए थे,
इससे अच्छा के गया, छः महीने पहले गया था।
छः महीने पहले आए थे। क्या नाम था उनका?
मेरे को तो मालूम नहीं है सर, मेरे दोस्त के नंबर नहीं है बोला।
अच्छा, दोस्त के दोस्त का वो था और वो छः महीने पहले आए थे, उनको आराम हो गया था,
आए थे, एकदम अच्छा है, एकदम अच्छा है, अभी भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए मेरे को बोला है।
उन्होंने आपको भेजा था यहाँ पे। ठीक है, तो उनके दोस्त आए थे छः महीने पहले, दोस्त के कोई दोस्त थे वो आए थे छः महीने पहले भुवनेश्वर से, वो ठीक हो गए इसलिए वो भी आए। तो इतना मज़ेदार आयुर्वेद है, इतना मस्त रिजल्ट मिलता है अगर अच्छा डायग्नोसिस और प्रॉपर जो पंचकर्म किया तो। चलेगा आलेख जी, thank you, धन्यवाद।